फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको bike और scooter से रिलेटेड बहुत ही यूजफुल 12 अलग अलग प्रोडक्ट्स और एसेसरी के बारे में बताने वाला हूं। पहला प्रोडक्ट है ये Palm Rest Throttle Grip. ये एक यूनिवर्सल प्रोडक्ट है, तो सभी तरह के bike या scooter में ये बहुत आसानी से फिट हो जाता है। तो इंस्टॉलेशन में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला, आप इसे आसानी से सेट कर सकते हो। अब इसका फ़ायदा ये हो जाता है कि कई बार जब हम लोग लॉन्ग राइड करते हैं तो उसके बाद हमारे हाथों की जो हथेलियाँ है, जो उंगलियाँ है, जो कलाई है, वहाँ पे दर्द होने लगता है। लेकिन इसको इंस्टॉल करने के बाद फ़ायदा ये मिल जाता है आपके इसके हेल्प से भी आप थ्रॉटल को रोल कर सकते हैं। जी हाँ, उंगलियों के अलावा जस्ट यहाँ पे अपने पाम से आप इसे पुश करोगे तो उससे भी क्या होता है कि थ्रॉटल रोल होने लगता है, जिससे बहुत हद तक आपकी कलाइयों को आराम मिलता है, जो कि लॉन्ग राइड में आपको बहुत ही हेल्प करने वाला है। तो इसे आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो। वैसे जितने भी प्रोडक्ट मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ, सबका ऑनलाइन बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। तो एज पर रिक्वायरमेंट आप वहां पे जाके प्राइस को चेक कर सकते हो और इन्हें ऑर्डर कर सकते हो। फ्रेंड्स, नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये Air Cushion Seat. देखो, कई बार क्या होता है कि लगातार राइडिंग करने की वजह से हमारे बम में दर्द शुरू हो जाता है, थकान महसूस होने लगता है, फटीग महसूस होने लगता है, तो इसे छुटकारा दिलाता है ये Air Cushion Seat. फ्रंट में आप देखोगे तो यहाँ पे सॉफ्ट फैब्रिक को दिया गया है, जबकि बैक साइड में बेहतर ग्रिप के लिए यहाँ पे डॉटेड मटेरियल्स को दिया गया है। इसके अंदर में तेरह एयर सेल्स जो एयर कंपार्टमेंट्स है उन्हें दिया गया है, जिन्हें फिल करने के लिए एयर से यहाँ पे साइड में आप देखोगे तो इस तरह का जो एयर पंप है उसे दिया गया है। सिंपली आपको एयर पंप को प्रेस करना है, जिससे जो एयर सेल्स है वो एयर से भर जाएंगे। साथ ही यहाँ पे आप ये जो बटन देख रहे हो, इसके हेल्प से जो एयर सेल्स के अंदर से एयर जो है वो आप बाहर निकाल सकते हो। पीछे साइड में यहाँ पे दो अलग अलग स्ट्रैप को दिया गया है, जिसके हेल्प से हम बहुत आसानी से अपने bike या scooter दोनों में भी जो हमारे सीट्स होते हैं वहां पे इन्हें अटैच कर सकते हो। और उसके बाद जब आप राइडिंग करोगे तो राइडिंग बहुत ही कंफर्टेबल होने वाला, बेहतर ग्रिप के साथ आपके जो बम का दर्द है वो भी दूर हो जाएगा। तो ये भी एक यूजफुल प्रोडक्ट है, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। नेक्स्ट प्रोडक्ट है gear shifter shoe protector. Friends, कई बार राइडिंग के वक्त लगातार गियर चेंज करने की वजह से हमारे जो शूज़ है वहां पे ब्लैक स्पॉट बन जाता है, काला धब्बा बन जाता है, जो कि एक तरफ दिखने में खराब लगता है, वहीं शूज़ को भी गंदा कर देता है। अब इससे बचने के लिए आप इस Gear Shifter Shoe Protector का यूज़ कर सकते हो। इसे गियर लीवर में लगाना बहुत ज़्यादा आसान है और एक बार जब आप इसे गियर लीवर में इंस्टॉल कर देते हैं उसके बाद जितनी ज़्यादा आप राइडिंग करो, जितनी मर्जी बार गियर लीवर को यूज़ करो, लेकिन आपके शूज़ गंदे होने से बच जाते हैं। तो ये भी एक सस्ता लेकिन काफ़ी ही यूजफुल प्रोडक्ट है। नेक्स्ट प्रोडक्ट आपके bike के मेंटेनेंस से जुड़ा हुआ है। अगर आप अपने bike की चेन की क्लीनिंग खुद से करते हो तो ये जो Chain Cleaning Brush है ये आपके काफ़ी काम में आने वाला है, क्योंकि इस Chain Cleaning Brush का जो थ्री वेज माउथ है इसके हेल्प से, इनके ब्रश के हेल्प से आप बहुत आसानी से बहुत कम मेहनत किए अपने चेन को अच्छी तरह से क्लीन कर सकते हो और उसे अच्छी तरह से मेंटेन करके रख सकते हो। तो क्लीनिंग अगर आप खुद से करते हो तो आप इस ब्रश को जरूर से यूज़ करें, बहुत ही सस्ता प्रोडक्ट है लेकिन काफ़ी यूजफुल भी है।
नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये Helmet Wireless Bluetooth earphone. देखो फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि राइडिंग के वक्त जब अचानक से कॉल आ जाता है तो अलग-अलग राइडर उस कॉल को अलग-अलग तरह से रिसीव करते हैं, जो कि कई हद तक जो हमारी राइडिंग है उसे अनसेफ बना देता है और इस चक्कर में कई बार जो इंपॉर्टेंट कॉल्स है वो मिस भी हो जाते हैं। तो इसमें आपकी हेल्प करेगा ये Helmet Wireless Bluetooth earphone. काफ़ी बेहतर क्वालिटी का ये जो हमारा ईयरफोन है। इसके अलावा यहाँ पे क्या है कि हेयरिंग के लिए आपको दो अलग जो स्पीकर है वो दिया गया है, माइक को भी दिया गया है और इसे यूज़ करना और इंस्टॉल करना बहुत ज़्यादा आसान है। सिंपली ये जो आप कॉल बटन देख रहे हो इसे आप प्रेस करके रखोगे तो ये ऑन हो जाता है। ये एंड्रॉयड और आईओएस दोनों में ही कनेक्ट हो जाता है, जिसके बाद आप इसे आसानी से यूज़ कर सकते हो। इंस्टॉल करने के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके ऊपर मैं चैनल पर डिटेल वीडियो है जहाँ पे मैंने आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताया कि कैसे आपको इसे हेलमेट में इंस्टॉल करना है, तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसे इंस्टॉल करने के बाद जब आप राइडिंग करोगे तो ऐसा बिल्कुल भी आपको फील नहीं होगा कि हेलमेट में आपने अलग से एसेसरी को लगाया है। ये काफ़ी अच्छी तरह से फिट हो जाता है और बहुत अच्छी तरह से ये काम भी करता है। तो ये भी एक काफ़ी यूजफुल प्रोडक्ट है। अब नेक्स्ट प्रोडक्ट की बात की जाए तो अगर आपके bike में डबल स्टैंड को, मेन स्टैंड को नहीं दिया गया है तो इस G Roller के हेल्प से आप बहुत आसानी से अपने bike के पीछे के चक्के को क्लीन कर सकते हो। साथ ही चेन को क्लीन और लुब्रिकेट करने के लिए भी इसे यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे दो सिलेंड्रिकल रोलर को दिया गया है। बहुत आसानी से आप खुद से, किसी दूसरे बंदे का रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगा, आप अकेले खुद से ही अपने bike को इन G Roller पे स्टैंड कर सकते हो। उसके बाद क्लीनिंग करना हो, लुब्रिकेशन करना हो, पीछे के चक्के से कोई भी काम हो, वो आप आसानी से कर सकते हो। काम होने के बाद बहुत आसानी से अपने bike को आगे करते हुए आप इसे अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। इस G Roller के बैक साइड में रबर का कुशन भी दिया हुआ है जो कि बेहतर ग्रिप भी प्रोवाइड करता है। तो एक बार जब हमारा पीछे का चक्का यहाँ पे स्टैंड कर देता है तो ये काफ़ी स्टेबल रहता है। आप जितनी मर्जी अपने चक्कों को घुमा लो, ये स्टेबल रहने वाला, bike गिरने वाला नहीं है। तो ये मेंटेनेंस के काम में आपके काफ़ी हेल्प करने वाला है। नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये Anti Fog Visor Film. देखो कई बार बाहर के टेम्परेचर के हिसाब से राइडिंग के वक्त हमारा जो फुल फेस हेलमेट होता है उसके वाइजर में जो फॉग है वो क्रिएट हो जाता है, जो धुंध है वो क्रिएट हो जाता है, जो कि राइडिंग को बहुत हद तक अनसेफ बना देता है। लेकिन ये जो Anti Fog Visor Film है, अगर ये आप अपने हेलमेट के जो वाइजर है वहाँ पे बैक साइड में लगा लोगे, अच्छी तरह से इंस्टॉल कर लोगे, उसके बाद बाहर का टेम्परेचर जैसा भी हो, आप जितनी मर्जी राइडिंग करो, जितना लंबा राइडिंग कर रहे हो, लेकिन ये जो Anti Fog Visor Film है ये वाइजर को फॉग से प्रोटेक्ट करते हैं, इससे बचाते हैं, जो कि बहुत हद तक हमारी राइडिंग को सेफ बना देता है। तो ये भी आपके लिए काफ़ी यूजफुल प्रोडक्ट होने वाला है। नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये Caps Lock. ये जो प्रोडक्ट है ये आपके bike या scooter को चोरी होने से बचाता है। बहुत आसानी से और बहुत अच्छी तरह से ये क्या करता है कि आपके bike या scooter का जो क्लच लीवर है, जो ब्रेक लीवर है, इससे लॉक कर देता है। जिसके बाद क्या होता है कि अगर किसी बंदे को चोरी करना हो तो उसे कंप्लीटली जो लीवर इसे खोलना पड़ेगा। चूँकि ये काफ़ी बेहतरीन मटेरियल का बना हुआ, काफ़ी मजबूत है, तो ये बहुत हद तक आपके bike या scooter को सेफ्टी प्रोवाइड करता है। तो इसे भी आप एज अ सेफ प्रोडक्ट अपने bike या scooter में यूज कर सकते हो।
नेक्स्ट प्रोडक्ट है Airplane Lights. देखो फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें अपने bike या scooter में इलेक्ट्रिकल मॉडिफिकेशन कराने का बहुत शौक होता है, लेकिन खास करके आज के टाइम पे जो bike या scooter आते हैं यहाँ पे चूंकि बहुत सारे सेंसर्स होते हैं, एक्चुएटर्स होते हैं, ईसीयू होता है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल मॉडिफिकेशन कराना तो हमारे bike या scooter के इंजन के परफॉर्मेंस के लिए ज़्यादा नुकसानदायक हो जाता है। तो यहाँ पे ये जो वायरलेस Airplane Light है ये काफ़ी काम में आ जाते हैं, क्योंकि इन्हें इंस्टॉल करने के लिए, इन्हें यूज़ करने के लिए या ऑन करने के लिए बैटरी से पावर देने का रिक्वायरमेंट नहीं होता है। यहाँ पे इनबिल्ट बैटरी होती है जिसे आपको चार्ज करना होता है। सिंपली वेलक्रो के हेल्प से आप बहुत आसानी से इसे लगा सकते हो। डिफरेंट मोड्स को यहाँ पे दिया गया है, बहुत सारे अलग-अलग कलर्स को यहाँ पे दिया गया है जो कि दिखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। साथ ही हमारे bike की जो बैटरी है, scooter की बैटरी, इसे भी नुकसान नहीं पहुँचाते हैं। तो ये भी एक काफ़ी यूजफुल प्रोडक्ट इलेक्ट्रिकल मॉडिफिकेशन के हिसाब से होने वाला है। नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये मोटोमैक्स का टू के रबिंग कंपाउंड, जो कि एक स्क्रैच रिमूवल क्रीम है। कई बार क्या होता है कि हमारे bike या scooter में बहुत सारे ऐसे पैनल्स होते हैं जहां पे बहुत ज़्यादा स्क्रैच लग जाता है, जो कि दिखने में बहुत ही ख़राब लगता है। तो मैं आपको बताना चाहूँ कि सिंपली आप इस मोटोमैक्स के टू के रबिंग कंपाउंड को अगर अच्छी तरह से उस पैनल में, चाहे वो मेटल का हो चाहे फाइबर हो, वहाँ पर लगा दोगे। इसके बाद अपनी उंगलियों से सर्कुलर मोशन में इसे रब कर दोगे और उसके बाद कोई भी जो माइक्रोफाइबर क्लॉथ या नॉर्मल क्लॉथ भी लेके इसे अच्छी तरह से रब कर दोगे तो बहुत हद तक आपके जो bike या scooter के पैनल में जो स्क्रैच था वो रिमूव हो जाता है। काफ़ी सस्ता लेकिन काफ़ी यूजफुल प्रोडक्ट है। तो अगर आपको स्क्रैच रिमूव करना है तो आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये Moto Jack. Same G roller के तरह भी ये भी प्रोडक्ट आपके काम में आने वाला अगर आपके bike में डबल स्टैंड या मेन स्टैंड को नहीं दिया गया है और आपको पीछे के चक्के को क्लीन करना है या चेन को लुब्रिकेट करना है, क्लीन करना है, तो वहाँ पे ये Moto Jack काफ़ी हद तक आपके काम में आने वाला है। पोर्टेबल है, बहुत ही हल्का है, लाइट वेटेड है, तो आप इसे कैरी भी कर सकते हो। सिंपली करना यही होता है कि स्विंग आर्म में इसे अटैच करते हो, जैसा अगर आप इस तरह से पुश करोगे तो यहाँ पे पीछे का चक्का जो है वो उड़ जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होता है। इसके बाद आप क्लीनिंग का, लुब्रिकेशन का जो काम है वो कर सकते हो और बहुत आसानी से ये अनइंस्टॉल भी हो जाता है, चक्के से हट भी जाता है, तो अकेले आप ये काम कर सकते हो। तो ये भी यूजफुल प्रोडक्ट है। फाइनली जो आखिरी प्रोडक्ट है वो है ये Sponge Polish. देखो अगर आपको अपने bike या scooter या फिर कार को भी फटाफट से क्विकली पॉलिश करना है तो वहाँ पे ये जो Sponge Polish है ये आपके काफ़ी काम में आने वाला है, क्योंकि ये स्पंज एज अ पॉलिश काम करता है। यहाँ पे पॉलिश जो है वो होता है, तो इससे क्या है कि आप सिंपली इस स्पंज के हेल्प से ही अपने bike, scooter या कार के जो बॉडी है वहाँ पे पॉलिश कर सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतर होता है, पेंट को भी प्रोटेक्ट करता है और फटाफट से आपका जो गाड़ी है उसे शाइनी भी बना देता है। तो ये भी प्रोडक्ट आपको अगर क्विकली पॉलिश करना है तो आपके काम में आ सकता है। फ्रेंड्स सारे ही प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। उम्मीद है आज के इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.